जय हिंद, आदाब, सलाम, प्रणाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। आप सभी का स्वागत है मेरे channel ExMuslim Sahil Official पर। उम्मीद है आप लोग अच्छे से होंगे दोस्तों। और जितने लोगों को चैनल नजर नहीं आ रहा है तो भाई एक छोटा सा सेटिंग आपने करना है। आप अगर मोबाइल पे है तो अपने आइकन पे क्लिक करें, सेटिंग पे क्लिक कर ले, जनरल सेटिंग में जाएं, थोड़ा सा नीचे आए, लोकेशन इंडिया दिखा रहा होगा, उसको चेंज कर कर कोई भी आपका पसंदीदा लोकेशन हो वो आप सिलेक्ट कर ले। एक जादू होगा कि आपको हमारा चैनल नजर आना शुरू हो जाएगा। जी एनएस जी, क्या कहेंगी?
कौन सी चीज?
स्लेवरी पे क्या स्टैंड है आपका?
ये हर जगह पे होती थी, आ, अभी नहीं होती है। आप ये बोलोगे कि हाँ फिर अभी अ, फिर से कुछ कंडीशन होगी तो होगी। क्या होता है कि अ, मु- ये है ना ह्यूमन ह्यूमन
नहीं नहीं, एक मिनट, पहला आर्ग्यूमेंट, पहला ए, एक एक चलेंगे एनएस जी। देखिए पहला आपका आर्ग्यूमेंट ये है, सबसे पहला आर्ग्यूमेंट आपका ये है, हर जगह होती थी,
यस।
राइट?
हम्म।
क्या हर जगह रेप को सही समझा जाने लगे तो वो सही हो जाएगा?
नहीं, ये हर जगह होती थी। ये आप ओल्डन डेज में जाओगे तो ये हर जगह पे होती थी, मतलब।
नहीं, मेरा सवाल एनएसजी उसी पे मेरा आर्ग्यूमेंट है आपसे।
हम्म।
आपका मेन बुनियादी आर्ग्यूमेंट है कि हर जगह होती थी। मेरा सवाल है क्या हर जगह रेप को सही समझा जाने लगे तो वो सही हो जाएगा?
नहीं, कहीं पे भी रेप सही नहीं हो सकता है, लेकिन क्या होता है कि हर
न- अरे एक मिनट यार, मैं कह रहा हूं कि अगर सब जगह पे अगर इसको सही समझने लग जाए तो क्या वो सही हो जाएगा?
नहीं।
Thank you. तो ये वाला आपका आपका आर्ग्यूमेंट जो है ये डिस्ट्रॉयड।
अभी अभी मैं उसके उसके आगे का आर्ग्यूमेंट देती हूँ। क्या होता है कि अ, एक होती है ह्यूमन नीड और एक होती है ह्यूमन थिंकिंग। आज इंडिया में हुआ था पूरा एक विलेज तीन लड़कियों को, और मैं उसको मैं मैं उसको डिफेंड नहीं कर रही हूँ, बट क्या होता है कि ये ह्यूमन नेचर होता है। इस वजह से हर जगह पे आपको, ओके, इंडिया में मणिपुर करके एक एरिया है, वहां पे तीन लड़कियों को विदाउट क्लोथ्स घुमाया था और इसको सबने अ, अ, बुरा बोला है।
क्या होता है? हम्म।
पर क्या होता है कि ये ह्यूमन नेचर होता है।
हम्म।
इसी वजह से आप अगर ओल्डन डेज में जाओ जब किंग्स थे उस टाइम पे भी रे
नहीं, ह्यूमन नेचर, एक एक मिनट एक मिनट एक मिनट।
एक मिनट एक मिनट एक minute, let me finish.
ह्यूमन ने
Red light area होता है तो जो islam में सेक्स स्लेवरी है या फिर मुतानिका है, तो ये सारी चीजों को करने से उन्होंने क्या किया है कि देयर इज सर्टेन थिंग उसे रखा हुआ है साइड पे ताकि बाकी सारी चीजों को प्रोटेक्ट किया जाए। अगर आप मुझे ये बोलोगे कि आपने अगर मे, मेरे घर पे मैं, मैं आपको बोलूंगी कि हाँ मैंने मेरे किसी रिलेटिव ने आपका खून किया या आपके पेरेंट्स का किया तो आपको बुरा लगेगा, लेकिन I am just telling you डिफरेंट साइड कि आपके फैमिली मेंबर, आपके भाई बहन या व्हाटएवर, उन्होंने आके मेरी फैमिली में से किसी का खून किया, तो अब उनको सजा देनी चाहिए, हाँ या ना?
हुँ।
तो क्या होता है कि जब एक किंगडम दूसरे किंगडम पे अटैक करता है या फिर उस दो, दो में से कोई भी किंगडम एक दूसरे के ऊपर अटैक करते हैं या डिफेंड करते हैं व्हाटएवर, तो जो हारता है वो उसको हमेशा वहां पे प्रॉब्लम होती है। जो किंगडम हारता है इसी वजह से वहां पे प्रॉब्लम होती है।
नहीं, नहीं। आप
फॉरगेट अबाउट मुस्लिम रिलीजन, जब से आया उससे पहले भी ये होता था।
एक 1 मिनट 1 मिनट।
एक मिनट, जस्ट एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट।
यार, आपने अपना रख दिया पॉइंट। आपने पॉइंट रख दिया ना?
हम्म।
हाँ, वो इंसान लोग कर रहे थे और हमने यहाँ पे देखा कि जो हर कोई भी अगर करे तो वो सही है, ये बात सही नहीं है।
हम्म।
वो सही भी हो सकती है, गलत भी हो सकती है।
हम्म।
आपका जो रिलिजन है वो खुदा की तरफ से आया ना?
हम्म। हम्म।
है ना? यस।
नहीं, मैं मैं ये मानती हूँ, नहीं नहीं, मैं अगेन ये मानती हूँ कि अ, हर इंसान के लॉजिक्स अलग अलग होते हैं।
इसमें तो
मैं ये मानती हूँ कि उस टाइम पे जो सोसाइटी में जो जो चीजें थी उसको ठीक करने के लिए मोहम्मद पैगंबर ने अपने
मैंने आपसे क्या पूछा? उसी को मैं यार मैं उसी पे अपना आर्गुमेंट दे रहा हूँ कि सोसाइटी में वहाँ गलत हो रहा था, राइट? राइट?
आई आई वोंट से गलत हो रहा था, I won't say कि सोसाइटी चलाने के लिए he was in in the in the power, तो उन्होंने अपने रूल्स डाले हैं।
सोसाइटी चलाने के लिए क्या स्लेव्स के साथ सेक्स करना ज़रूरी था? अलाउ करना?
मुझे आप बताइए कि इंडिया इंडिया में इतना मतलब
फिर इंडिया में आ गए।
नॉट इंडिया, हर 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 कंट्री में, हर कंट्री में एक रेड लाइट एरिया होता है, क्यों होता है?
मेरे सवाल का आप जवाब नहीं दे रही है यार, you are jumping from here and there. मैं जो सवाल कर रहा हूँ उससे आप आपने जब
नो नो नो, आपने मुझे सेक्स स्लेवरी बोल रहे हैं कि वो जरूरी था, तो मैं आपको ये बोल रही हूँ कि अभी भी है, अभी भी वो दूसरे फॉर्म्स में है।
तो गलत है ना?
पहले उसको सेक्स स्लेवरी बोलते थे, आज उसको रेड लाइट एरिया बोलते हैं।
नहीं, नहीं। एक एक 1 मिनट 1 मिनट 1 मिनट, एनएसजी मैं आपसे ये पूछ रहा हूँ कि वो स्लेव्स के साथ सेक्स करना ज़रूरी था?
अब मैं आपको वही बोल रही हूँ कि क्या होता है कि अगर उन्होंने सेक्स स्लेव्स नहीं रखे होते तो आज जितनी जितने भी मतलब रेप्स होते हैं, बाकी सारी चीजें होती है, वो क्यों होती है कि हर इंसान हैवान ही होता है।
हुँ। हुँ।
मतलब अगर 95% अगर लोगों को उठाया तो
रसूल और सहाबा भी हैवान थे?
देखो, वो वो जो करते थे वो भी एक इंसान थे।
हैवान थे?
उस टाइम पे उस टाइम पे जो किंग होते थे उनकी बहुत सारी वाइफ्स होते थे।
इंसान लोग जो है सुनो मेरी बात, मेरी मेरी बात सुनो। इंसान लोग जो है वो किसी को स्लेव बना के उसको चोदते नहीं है। हैवान लोग ही करते हैं। तो आपके रसूल और सहाबा इंसान थे या हैवान थे?
ठीक है, फिर मुझे आप एक बताइए, एक बात बताइए कि अगर किसी भी कंट्री में जो रेड लाइट एरिया या प्रोस्टिट्यूट एरिया होता है वो क्यों होता है?
हाँ। प्रोस्टिट्यूट से आप इसको कैसे कंपेयर कर
अगर वहां पे इंसान जाके नहीं करते।
प्रोस्टिट्यूट से आप ये कैसे कंपेयर कर सकती है और प्रोस्टिट्यूशन को क्या आप सही मानती है?
देखो, प्रोस्टिट्यूशन को सही या गलत तब हम मानेंगे, बहुत सारी चीजें हम ऐसे सोच सकते हैं कि बहुत सारी चीजें गलत हो रही है।
आप सही मानती है या गलत मानती है?
जैसे अगर मैं सही मानती हूँ।
प्रोस्टिट्यूशन को सही मानती है। क्या आपका islam प्रोस्टिट्यूशन को सही मानता है?
उसका री-
एक मिनट सब लोग गौर से सुनना, इन्होंने कहा कि प्रोस्टिट्यूशन को ये सही मानती है।
नहीं मैं
प्रोस्टिट्यूशन को आप सही मानती है, islam तो इसको गलत मानता है। वो तो रजम करने की बात करता है।
जो सेक्स स्लेवरी है ना, जो सेक्स स्लेवरी है ना, दैट इज प्रोस्टिट्यूशन। उस आप सेक्स स्लेवरी में देखोगी कि वहां पे भी जो लड़कियां थी या जो भी था, उनको थोड़े से बेन- थोड़े से
यार, फिर आप भाग रही है, फिर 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 आप आर्गुमेंट से भाग रही है। आप प्रोस्टिट्यूशन को सही मानती है ना?
बोलिए। हाँ,
तो islam तो इसको गलत मानता है।
मैं वही बोल रही हूँ कि सेक्स स्लेवरी है ना, उसका second name is prostitution.
Okay, sex स्लेवरी एक मिनट एक मिनट एनएस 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 रुक जाओ।
Prostitution में क्या होता है कि
सेक्स स्लेवरी इज़ प्रोस्टिट्यूशन तो आप ये कहना चाह रही है कि र रसूल और सहाबा ये प्रोस्टिट्यूशन में इन्वॉल्व थे।
मैं आपको वही बोल रही हूँ कि प्रोस्टिट्यूशन अगर आप वर्डिंग्स के साथ देखोगे तो इट्स अ सिमिलर जो जो पर्पस था सेक्स स्लेवरी का, दैट वाज अ सेम टू fulfil.
तो आपके रसूल और सहाबा एक मिनट एक मिनट, अगर आप स्लेवरी को प्रोस्टिट्यूशन कह रही हैं, तो आपके रसूल और सहाबा इस प्रोस्टिट्यूशन में इन्वॉल्व थे ना?
आप क्या कर रहे हो, आप आप जिस तरीके से बोल रहे हो ना, तो वो वर्डिंग्स वाइज है ना, ये लगता है कि प्रोस्टिट्यूशन इज रियली बैड, क्योंकि अभी आप देखोगे तो प्रोस्टि
हुँ। अरे मैं वो नहीं बोल रहा हूँ, मैं सिर्फ़ आपसे इतना पूछ रहा हूँ, आपने कहा sex slavery is equivalent to prostitution.
यस यस।
So I am asking you कि फिर रसूल और सहाबा इस प्रोस्टिट्यूशन में इन्वॉल्व थे, ये बोल दीजिए आप।
I'll say yes, I'll say कि प्रोस्टिट्यूशन का little bit protected version.
यस। एक बार स्टेटमेंट पूरा बोल दीजिए कि हमारे रसूल और हमारे सहाबा इस प्रोस्टिट्यूशन में इन्वॉल्व थे।
Yes. नहीं, आप अगर ये बोलोगे ना, ओके, प्रोस्टिट्यूशन में है ना बहुत सारे अम, क्या बोलते हैं कि जो लाइक बेनिफिट्स या फिर लाइक यू नो प्रोटेक्शन या फिर राइट्स।
बोल दीजिए। हाँ।
अगर आप देखो कि सेक्स स्लेवरी में क्या होता है कि दे आर गिविंग
अभी मुझे वो जवाब नहीं चाहिए एनएस, आप सिर्फ़ इतना स्टेटमेंट दे दो अभी आपने जो कहा है कि रसूल अल्लाह हाँ।
Rasulullah and Sahaba was involved in sex slavery.
नहीं, प्रोस्टिट्यूशन।
I said like you know prostitution का little bit different version than sex slavery. So if it was different version, I need to say different version.
हाँ, तो ऐसा बोलो ऐसा बोलो एक हाँ, रसूलुल्लाह और सहाबा प्रोस्टिट्यूशन के डिफरेंट वर्ज़न में यानी सेक्स स्लेवरी में इन्वॉल्व थे।
No, actually, actually Sahil क्या होता है पता है कि when you say prostitution, आपके आपके जो ऑडियंस है, they will come up with the with a different like you know thoughts.
नहीं, नहीं, ठीक है।
So
कोई नहीं आप आप सी वो जितने देखने वाले हैं वो समझो सब पागल है। आप सिर्फ़ इतना बोल दो यार नहीं, नहीं चलेगा हमको शौक है।
नहीं नहीं मुझे मुझे उनको पागल बनाने का या कुछ कहने की जरूरत नहीं है but my my argument is
NSG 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 रुक जाओ रुक जाओ, नहीं ऐसे नहीं जाने दूँगा। हमको पागल बनने का शौक है, जितने लोग देख रहे हैं सबको भी पागल बनना है। आप स जो एक्चुअल हकीकत है, वो बता दो एनएसजी आप ये कहो कि रसूल
नहीं अ- नहीं मैं मैं आपको नहीं नहीं मैं आपको ये नहीं बोल रही हूँ मैं आपको ये बोल रही हूँ फिर से मैं बोल रही हूँ फिर से मैं बोल रही हूँ कि यस उस टाइम पे उस टाइम पे अम, जो
रिपीट करो। हुँ। रसूल मोहम्मद साहब
वॉर्स होती थी उसमें जो वॉर्स में डिफेंड होती थी उस साइड के लोगों को आइदर मार दिया जाता था नहीं तो उनको स्लेव्स बनाया जाता था।
हुँ। हुँ।
In that slaves there were two type one is like जो जो मेल्स थे या फिर जो काम कर सकते थे उनको कुछ ऐसे काम में लगाया जाता था।
hmm.
जो फीमेल्स थी उसको घर के काम के लिए या फिर सेक्स स्लेवरी के लिए यूज किया जाता था।
चोदने के लिए। चोदने के लिए बोलिए।
सेक्स स्लेवरीज के लिए यूज किया जाता था।
चोदने के लिए ना?
आप इतना गंदा वर्ड मुझे मुझे कंफर्टेबल देखो मैं
क्यों करते वक़्त वो गंदा नहीं लगता 1 मिनट, करते वक़्त वो गंदा नहीं लगता, बोलने के लिए गंदा लगता है?
तो वो तो अगर मैं आपको ये भी बोलूँ कि आपके घर में आपके पेरेंट्स या फिर मैं या फिर कोई भी जो करता है that is a similar thing but हम वो यूज नहीं करते।
वो तो शादी अरे वो तो शादी वो तो शादी करके करता है ना एनएसजी।
हम sophisticated way of wordings use करते हैं। तो वहां पे भी
अभी मैं बाहर से किसी को लेके आऊँ 1 मिनट, मैं आपके घर पे से अ, य यानी आपको ही उठा के लेके आऊँ और आपके साथ सेक्स करूँ तो सही है ना वो?
मैं आपको यही बोल रही हूँ कि अगर जो प्रोटेक्टेड वे है ना क्या होता है कि अगर मैं सिंपल चीज बताती हूँ अगर मैं बिफोर क्रिश्चियनिटी जाऊंगी बिफोर मुस्लिम रिलीजन जाऊंगी उस टाइम पे भी ये होता था कि एक किंगडम दूसरे किंगडम पे जब अटैक करते थे तो वहां के
हुँ। फिर कृष्ण <chuckles> आप एनएस उस टाइम ये होता था, वो होता था, उस टाइम तो मूर्ति पूजा भी होती थी।
मैं वही बता रही हूँ कि ये ये पहले से होते आ रहा है अगर आप देखोगे तो धीरे धीरे है ना।
तो मूर्ति पूजा क्यों बंद किया?
ओके मूर्ति पूजा है ना उन्होंने क्या किया कि ये हर बार होता है। मैं आपको ये बोलूंगी कि अ, मूर्ति अगर दस है उसमें ग्यारह होती है बारह तेरह चौदह पंद्रह बीस। So same way this religion is started with the similar like आप आप कंसिडर कर सक, कर सकते हो कि एक और मूर्ति है।
क्या और मूर्ति है?
एक और आई मतलब जैसे अगर मैंने आपको बोलूँ कि पहले था कि ए बी सी डी ये ये चार अ, मूर्ति पूजा होती थी। तो Islam is one way of worshipping God without idol.
हम्म।
So वो वो भी एक वे ही है मतलब उस टाइम पे भी ऐसे होता था।
तो नहीं, नहीं, ए- एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक minute. Is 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 idol worshipping allowed in Islam?
मैं आपको वही बोल रही हूँ, अगर आप आइडल को हटा दो।
नहीं बोल रही है आप। Is idol worshipping allowed in Islam?
okay Okay मैं आपको ये बोल रही हूँ कि अगर चार मूर्ति हो रही है
Is idol worshipping allowed in Islam?
let me finish my sentence let me finish my sentence.
No. Is idol worshipping, it has to be yes or no. Is idol worshipping allowed in Islam?
Worshipping का एक अलग वे है जिसमें आइडल यूज नहीं होती है that is Islam.
Is idol worshipping allowed in Islam?
अभी मैंने बोला कि दिस इज वर्शिपिंग वे जिसमें आइडल यूज नहीं होती है।
क्या?
सो, अगर आप
Is idol worshipping एक मिनट यार, दो चीज है। एक तो ये है कि कोई आइडल कोई सुन लो, सुन लो, सुन लो, सुन लो, सुन लो।
नहीं नहीं होती है नहीं होती है लेकिन
एक ये होता है कि कोई एक जो वर्शिप कर रहा है वो उसमें आइडल यूज नहीं कर रहा है, ठीक है? कोई कर रहा है। मैं ये पूछ रहा हूं, is idol worshipping allowed in Islam?
No.
Thank you. तो ये पहले नहीं जवाब दे सकती थी। और क्या रसूलुल्लाह ने मना किया था कि नहीं करना है?
यस।
यस। तो अगर उस जमाने में जो जो चीज हो रही थी उसमें से रसूलुल्लाह ने अगर आइडल वर्शिपिंग को आते साथ ही मना कर दिया, ये भी नहीं कि टाइम दिया, आते साथ ही मना कर दिया, तो ये जो प्रोस्टिट्यूशन का काम, जो सो कॉल्ड प्रोस्टिट्यूशन आप कह रही हैं, सेक्स स्लेवरी, जिसमें आपके रसूलुल्लाह और सहाबा भी इन्वॉल्व थे, तो इसको क्यों नहीं मना किया कि किसी की औरत की इज्जत और हुर्मत ये लूटना है कि आप उसको स्लेव बना के उसके साथ सेक्स कर रहे हो?
ओके, फिर मैं आपको ये बताऊंगी कि उसमें ये कहा गया कि आप बिफोर लाइक यू नो कि अम, किसी भी लड़की के साथ रिलेशन में अगर गए मतलब तो वहां पे पनिशमेंट दी गई ताकि ये सारी चीजें कम हो जाए और उस चीजों का सोल्यूशन लिया कि there is a sex slavery जो आजकल हर जगह पे होता है।
अरे
अगर मैं बोलूं कि
एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट यार, पहले तो ये बताओ सेक्स स्लेवरी को आप सही समझती है या गलत समझती है?
मैं सेक्स स्लेवरी को नीड समझती हूँ हर सोसाइटी को ठीक रखने के लिए फ्यू पीपल का सेक्रीफाइस।
नीड। तो एक मिनट, एक मिनट। हाँ, fuck man, fuck. Sex slavery को ये नीड समझ रही है। ओ my goodness.
Sahil Sahil please please अगर आप आप अपनी मतलब मुझे
थोड़ा रुक जाओ, थोड़ा रुक जाओ, थोड़ा रुक जाओ।
Sahil, I, I'm not comfortable uh, uh, to to continue this communication because you are using really bad words. मैंने आपको कुछ भी बुरा नहीं बोला है मैंने आपको कुछ भी बुरा नहीं बोला है।
प्लीज वो आपने अपना आप इट्स अ शेम कि आप एक लेडी हो के आप ये कह रही है sex slavery is a need.
नहीं, मैं आपको ये बोलती हूँ सोसाइटी नीड आप अगर आप मैं एक बात बताती हूँ कि अगर अगर जैसे इंडिया, पाकिस्तान या कोई भी कंट्री अगर सोल्जर्स रख रहा है तो सोल्जर्स की डेथ होती है, सोल्जर्स वहां पे माइनस फिफ्टी डिग्री पे रुकते हैं, तो ये सारी चीजें भी उनके ऊपर अत्याचार है, but this one is a need. वैसे ही हर सोसाइटी को ठीक से रखने के लिए आपको आम्रपाली करके एक एक स्टोरी पता है इंडिया में जो हुई थी? She was really ब्यूटीफुल.
नहीं, मुझे नहीं जानना, मुझे सिर्फ़ अभी इतना जानना है 1 मिनट 1 मिनट अभी, मेरा डिस्कशन आपसे हो गया है। मुझे सिर्फ़ इतना जानना है एनएसजी कि कल की तारीख में अगर मैं आपके सा आपके घर पे अटैक करूँ, ठीक है? और आपके घर वालों को मार दूँ आपके भाई और इसको मार दूँ और आपको और आपकी बहन को उठा के लेके आऊँ, ठीक है? और मेरा एक जो दोस्त है एडम साहब, उसको अ, आपको दे दूँ और आपकी बहन मैं ले लूँ और उसको अच्छा खिला-पिला के आपकी बहन के साथ मैं डिंगी-डिंगी करूँ और एडम साहब आपके साथ डिंगी-डिंगी करे, because it's a need. So this is fine right?
सही मैं मैं आपको आपको एक मिनट एक मिनट मैं आपको बताती हूँ। नहीं नहीं मैं आपको बताती हूँ।
Is this fine और नॉट?
अ, मैं आपको वही बता रही हूँ, मुझे उसी का आंसर देने दीजिए। जब भी किसी अगर मुझे अगर आ, आप आंसर नहीं देने दोगे तो फिर आपको पता कैसे चलेगा कि what I am telling you.
पहले हाँ या ना तो बोलो कि अच्छी बात है या गलत बात है, फिर उसका एक्सप्लेनेशन दो। पहले ये ये तो कन्फर्म करो कि अच्छी बात है या गलत बात है, फिर आप अपना एक्सप्लेनेशन दो जो देना है। ये अच्छी बात है या गलत बात है?
Okay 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 Sahil, कोई भी अच्छी चीज या कोई भी बुरी चीज अगर कोई अटैक करता है तो उसके बाद वो अटैक जो होता है ना वही वो, मतलब जब अटैक होता है तो वो तुमसे पूछेगा नहीं कि आपकी आपकी रजा क्या है। वो वही करेगा जो उसको करना है।
हाँ, सही बात है। तो ये सही किया मैंने और एडम साहब ने या गलत किया?
अगर मैं बोलूं कि मैं आपको वही बोल रही हूँ कि सही और गलत की चीज अगर आप लेके आओगे तो उन्होंने ये नहीं बोला है कि आप किसी के घर पे जाके अटैक करो एंड do it.
हुँ। हुँ। NSG ये सही किया मैंने और एडम ने आपके घर पे अटैक किया, आपके मर्दों को मार दिया, आपको और आपकी बहन को लेके आया, आपको एडम साहब ले लिए, मैंने आप आपकी बहन को ले लिया और हम आपके साथ डिंगी-डिंगी कर रहे हैं, दिन-रात ब जो है वो अपनी नीड पूरी कर रहे हैं। Are we doing good thing और बैड थिंग?
मैं आपको वही बोल रही हूँ, जब जब इंडिया में अगर आप बोलोगे ना कि इंडिया में काफी टाइम से
जवाब दो। अरे ये आपके साथ अच्छा हो रहा है या खराब हो रहा है, इतना जवाब नहीं दे सकती आप?
खराब हो रहा है, लेकिन मैं आपको वही बोल रही हूँ कि जो अटैक करने वाला है वो आपसे पूछेगा नहीं कि मैं मैं क्या करूँ या क्या नहीं करूँ।
Thank you. तो ये जो खराब नहीं, नहीं ठीक है, that is fine.
And I am not telling you कि है ना आप I am not telling you कि आप है ना खाना या अच्छे कपड़े या व्हाटएवर दोगे उससे कोई भी जगह पे कोई भी इंसान खुश रह सकता है।
ठीक।
जहां पे उसकी फैमिली के साथ बुरा हुआ है तो वहां पे उसकी लाइफ वहीं पे हेल हो जाती है।
खराब हो रहा है ना? एनएसजी एनएसजी बुरा तो बुरा हुआ ना आपके साथ?
हाँ।
तो जो जिसने बुरा किया वो बुरा इंसान है ना?
अभी मैं फिर से आपको वही बोलती हूँ कि जो अटैक्स होते हैं ना, उसमें जो भी होता है ना, अगर चलो मैं आपको बोलूँ एक मिनट एक मिनट एक मिनट, अगर वॉर में अगर मैं आपको गन से मारती हूँ, वो अच्छा किया या बुरा किया आपके साथ?
तो ये बुरा इंसान है या अच्छा इंसान है? वॉर में है ना?
हाँ, मैं आपको मारती हूँ गन से, अच्छा किया या बुरा किया?
हाँ। नहीं ठीक है, अगर आप दुश्मन हैं और आप मेरे कंट्री पे अगर अटैक करने के लिए आए हो, तो आपको मारा ही जाएगा।
हम्म। अगर आप दुश्मन हो तो मारा ही जाएगा, तो दुश्मन की वाइफ के साथ फिर क्या किया जाएगा?
हाँ। हाँ।
उसको भी मार दिया।
नहीं, उसको बिल्कुल चोदा नहीं जाएगा। नहीं, उसको बिल्कुल चोदा नहीं जाएगा।
उसको मार उसको मार देना चाहिए था उधर।
नहीं मारा मा, मारेंगे नहीं। उसको उसको क्या करेंगे, उसको उसको या तो प्रिज़न में डालेंगे या तो उसको सोसाइटी में अ, इन्वॉल्व करने के लिए देखेंगे, उसको भाई उसको बहन बनाएँगे, उसको चोदेंगे नहीं, कि भाई अब मार दिया तो एक ही ऑप्शन है कि लो और पेलो।
तो नहीं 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 नहीं, उसको भी मार नहीं नहीं, उसके हस्बैंड को मारना गलत नहीं है, तो उसकी पूरी फैमिली को भी मारना गलत नहीं है, बिकॉज़ वो भी वो भी वॉर में ही है, तो सबको मारना सही है।
वॉर में है वो उस क्योंकि आप वॉर में जो लेडीज़ होती है उनको आप नहीं मारती है, नहीं मारते हैं।
Okay, again again one more question कि अगर एक minute let me let me finish finish this one.
अच्छा, मैं एक एग्ज़ाम्पल देता हूँ आपको। NS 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 कौन-सी कंट्री है 1 मिनट यार, कौन-सी ऐसी कंट्री है दुनिया में जो वॉर में अ, जो क्या कहते हैं उसको जो अ, प्रिज़नर है, यानी जो आपके सामने जो आर्मी है, उसको मार के उसकी वाइफ़ को या जो लेडी है उसको अगर आप पकड़े जाती है वो, तो उसके साथ सेक्स करने का अलाउ करता है।
अगर आप ओके, अभी मैं फिनिश करती हूँ। अभी जितनी भी कंट्रीज है ना, वो एक दूसरे पे वॉर करने से पहले बहुत सोचती है, बिकॉज इंटरनेशनल रूल्स रेगुलेशंस बहुत है।
हुँ। अरे यार, आप यहाँ-वहाँ क्यों बात करती है यार?
सेकंड थिंग,
एक अमल है, वो सही है या गलत है?
नहीं आपने अभी पूछा, अभी आपने पूछा कि वॉर में कौन सी कंट्री है ये करती है, तो मैं आपको वही बोल रही हूँ कि जब छोटे छोटे किंगडम्स थे तो कोई भी ऐसे इंटरनेशनल लॉ नहीं था कि कोई किंगडम किसी किंगडम पे ये ये रूल्स के हिसाब से अटैक कर सकता है।
आपने जब ये भी कहा एनएसजी एनएसजी। तो इंटरनेशनल लॉ आज के अच्छे हैं कि तुम्हारे खुदा के दिए हुए कानून अच्छे हैं?
ओके, फिर फिर मैं आपको ये बताती हूँ कि सोसाइटी हमेशा अपने बेटरमेंट की साइड जाती है। जैसे ह्यूमन सिविलाइजेशन जब स्टार्ट हुआ।
मैं आपसे ये पूछ रहा हूँ एक एनएस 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 1 मिनट रुक जाओ। मैं एक एग्ज़ाम्पल देता हूँ आपको हमारे शिवाजी महाराज का। शिवाजी महाराज ने एक उसके उनके जो ये थे सोल्जर थे, उन्होंने एक मोमिना को पकड़ के लेके आया स्लेव बना के, ठीक है?
हम्म हम्म।
शिवाजी महाराज ने उसको रिटर्न किया, उसको अपनी सेक्स स्लेव नहीं बनाया, ना ही अपने सोल्जर को बाँटा। शिवाजी महाराज का अमल अच्छा है या आपके रसूलुल्लाह और सहाबा का जो अटैक करके वहाँ की औरतों को पकड़ के उनके साथ सेक्स करते थे और उनको मार्केट में बेचते भी थे, किसका अमल ज़्यादा अच्छा है?
वन लेडी रिटर्न करना it's fine, but when there is a war there is like so many, it's hard.
नहीं, किसका अमल अच्छा है? आपके रसूलुल्लाह का अमल अच्छा है या हमारे शिवाजी महाराज का अच्छा है?
मैं आपको वही बोल रही हूँ, फॉर वन पर्सन शिवाजी महाराज ने जो किया वो ही बहुत अच्छा है, लेकिन शिवाजी महाराज शिवाजी महाराज
अच्छा है ना? मतलब Shivaji Maharaj is far better than your so called रसूल।
क्या होता है पता है, हम किसी भी इंसान की अ, जब लाइफ पूरी देखते हैं ना, then we are able to understand. Shivaji Maharaj ने भी जो अटैक्स किए थे, I won't से उनको मनी की नीड थी टू प्रोटेक्ट हिंदुइज्म, तो उन्होंने जो किया तो बहुत अच्छा किया था, ठीक था।
हम्म। हम्म।
लेकिन उन्होंने भी बहुत सारी अ, जगह पे अटैक किया था, जैसे उन्होंने सूरत को सात बार जाके अ,
स्लेव स्लेव बना के सेक्स स्लेवरी करवाया था शिवाजी महाराज ने?
मुझे ऐसा लगता है साल जो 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 मैं आपको वही बोल रही हूँ कि फिर आप जितना भी अच्छा अमल बोलते हो ना, शिवाजी महाराज जब थे या फिर अभी जब इंडिया है, क्यों इंडिया की इतनी इतनी सारे लॉज होने के बाद भी हर सिटी में रेड लाइट एरिया है? मैं ये पूछ रही हूँ क्यों है?
अरे रेड लाइट एरिया और किसी को स्लेव बना के उसको जाके किधर जंग करके उठा के लाके उसको स्लेव बनाना, उसके साथ सेक्स करना, उसको बेचना मार्केट में, how can you fucking compare this one with prostitution?
मैं आपको वो बोल रही हूँ कि प्रोस्टिट्यूशन हर कंट्री में क्यों है? I am just asking you that same question.
But how you can compare prostitution with sex slavery?
Okay, मैं बताती हूँ। सेक्स स्लेव में जबरदस्ती लेके आते हैं, प्रोस्टिट्यूशन में जबरदस्ती लेके आते हैं, सेक्स स्लेव में बेचते हैं, प्रोस्टिट्यूशन में भी बेचते हैं।
क्या जबरदस्ती लेके आते हैं? एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, किसने कहा आपको कि प्रोस्टिट्यूशन में जो है वो इट्स ओनली जबरदस्ती वाली चीज?
क्यों प्रोस्टिट्यूशन में आपको लगता है कि कोई अपनी मर्जी से भी आता है?
अगर कोई किसी को, सुनो, आपको लॉ पता है एनर्जी, आपको लॉ पता है?
हम्म हम्म।
अगर कोई किसी को जबरदस्ती अगर प्रोस्टिट्यूशन करवाएगा, it's a crime, do you know this?
लेकिन अगर कोई भी लड़की प्रोस्टिट्यूशन में जब आती है तो वो जबरदस्ती से ही आती है।
Do you know this? नहीं, अगर कोई किसी को जबरदस्ती लेके आएगा, प्रोस्टिट्यूशन उससे करवाएगा, तो ये एक क्राइम है।
पर आपको वही बता रही हूँ कि वैसे ही होता है प्रोस्टिट्यूशन, कोई अपनी मर्जी से प्रोस्टिट्यूशन करने नहीं जाता है।
कैसे? आते हैं यार, मेरे को बताओ कि बहुत सी लड़कियों को अ, जो है वो इसमें लगता है कि बहुत सारे पैसे हैं तो वो आते हैं।
तो फिर आप उस टाइम पे मुत्ता को अ, सही बोल रहे हो, क्योंकि मुत्ता में बोल रहे हैं कि हाँ मुझे इतना तो वो दे देते हैं, तो that.
मुता को छोड़ दो यार अभी, you can, हाँ, एक मिनट, एक मिनट, एक minute. How you can compare prostitution with sex slavery, ये अभी बात है।
ओके, सेक्स स्लेवरी में भी जितनी लड़कियाँ आती है, आपने बोला कि कुछ लड़कियाँ अपनी मर्जी से आती है क्योंकि उसमें पैसा है।
हुँ।
तो जो जो सेक्स स्लेवरी है उसमें भी जो है ना कि तुम वैसे ही रखो जैसे तुम अपने घर घर के लोगों को रखते हो, तो उसमें भी उनको लगता है कि हाँ सब ठीक है।
अरे!
तो उसमें भी आप ऐसे नहीं बोल सकते हो प्रोस्टिट्यूशन में है ना सर्टेन एज के बाद या फिर जो स्टार्टिंग में आता है हर लड़की अपनी मर्जी से नहीं आती है।
1 मिनट, 1 मिनट, 1 मिनट, 1 मिनट, 1 मिनट, 1 1 मिनट, एनएस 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 1 मिनट रुको, 1 मिनट 1 मिनट वो गलत होता है, अगर कोई करता है तो।
अगर मर्जी से आती तो इतना चाइल्ड ट्रैफिकिंग कैसे होता?
हम उसको गलत कह रहे हैं, तुम यहाँ पे गलत नहीं कह रहे हो। मुझे बताओ कि एक जिसको ज़बरदस्ती प्रोस्टिट्यूशन में लाया गया है और वो कह रही है कि अ, इसके पास जाती है अ, एनजीओज़ के पास जाती है और कहती है कि मुझे ज़बरदस्ती लाया गया है, मुझे प्रोस्टिट्यूशन नहीं करना है। क्या उसको ये उस उसके पास ये ऑप्शन है कि वो प्रोस्टिट्यूशन से निकले?
हाँ, उनको तो बोलेंगे कि हाँ भैया आप जाओ एनजीओ के पास अभी जाओ और हमारी जाके कंप्लेन करके आओ।
ओके, आप जिसको स्लेव बना रहे हैं 1 मिनट, आप जिसको स्लेव बना रहे हैं, क्या उसके पास ऑप्शन है कि उनको स्लेव नहीं बनाया जाए और उनके साथ सेक्स नहीं किया जाए और वो कहे कि मुझे स्ले अ अ, स्लेवरी में नहीं रहना है, तो क्या उसको आज़ादी मिल जाएगी?
देखो क्या होता है जब एक कंट्री दूसरी कंट्री, कंट्री बहुत बड़ा किंगडम,
अरे क्या होता नहीं है, पहले जवाब दो कि अलाउड है क्या नहीं है?
जब एक किंगडम दूसरे किंगडम पे अटैक करता है तो उस टाइम पे ऑप्शन नहीं होता।
अलाउड है या नहीं है?
अच्छा ठीक है, सोल्जर भी बोलेगा नहीं आपने मुझे बंदी बना दिया है, आप मुझे अभी ना छोड़ दो बिकॉज मुझे है ना यहाँ पे अच्छा नहीं लग रहा है।
तो तो आप तो 1 मिनट। तो आप इसको प्रोस्टिट्यूशन के प्रोस्टिट्यूशन के साथ कैसे कंपेयर कर सकती है आप?
वो अलाउड है या नहीं है?
Prostitution is different and sex slavery is different.
शायद है ना साहिल, लाइक प्रोस्टिट्यूशन में जो भी लड़कियाँ आती है ना, शायद अगर आप दस परसेंट लड़कियों को बोलोगे कि उसकी मर्जी से आती होगी, but there is a ninety percent.
तुमको प्रोस्टिट्यूशन से प्रॉब्लम लग रहा है, you don't have any problem with sex slavery. Man I am seriously amazed NS NS ji आप कितना पढ़ी-लिखी है वैसे?
No, मुझे प्रॉब्लम नहीं है, मैं आपको ये बोलती हूँ कि हर जगह पे
अच्छा आप कितना है? एनएस जी कितना पढ़ी-लिखी है?
अगर मैं आपको अपना education बताऊँगी फिर से आप बोलोगे कि हाँ इतना पढ़े लिखे इंसान भी जाहिल होता है।
नहीं, नहीं। मैं अ, मतलब आप अपने आप को जाहिल मान रही है?
क्योंकि क्योंकि नहीं नहीं, आपकी स्ट्रीम्स मैंने बहुत देखी है, आपका कहना यही आ जाता है।
आप अपने आप को जाहिल मान रही है क्या? आप तो आपके हिसाब से तो आप एकदम बेस्ट आर्गुमेंट दुनिया का दे रही है। So be proud of uh, you know letting us know how much you are educated. Are you graduate, post graduate क्या हैं आप?
I am post grad.
<laughs> एनएसजी पोस्ट ग्रेजुएट है। <laughs> That's so awesome. Post graduate sex slavery को कंपेयर कर रही है प्रोस्टिट्यूशन से। अच्छा मुझे एक बात बताओ एनएसजी, अगर आपका ज़हन इतना खुला हुआ है, मुझे एक बात बताओ कि मुझे अगर आउट ऑफ मैरिज किसी के साथ सेक्स करना है तो मुझे अलाउ होना चाहिए या नहीं होना चाहिए?
अब उस टाइम पे आप जिना लेके आ जाओगे बीच में, लेकिन
अरे उस टाइम इस टाइम छोड़ो ना यार, मुझे ये बताओ कि अगर मुझे जब आप इतनी खुली है आपका ज़हन कि आप प्रोस्टिट्यूशन और आप ये भी कह रही है प्रोस्टिट्यूशन से मुझे प्रॉब्लम नहीं है, there is nothing wrong in it, sex slavery में प्रॉब्लम नहीं है।
no no I I said no no आई नहीं नहीं आप आप अपनी वर्डिंग्स बोल रहे हो। I said कि प्रोस्टिट्यूशन हर हर जगह पे होता था because few people are.
सही है या गलत है?
देखो अगर मैं मैं सही तो इसको भी बोलूंगी कि I am a vegetarian, तो फिर सही तो मैं इसे भी बोलूंगी कि एक एनिमल को मारना भी गलत है, लेकिन उसी चीज को दूसरे लोग नहीं समझते हैं कि वो गलत है।
हाँ। लेकिन आप क्या सही एनएसजी एनएसजी मैं आपकी बात कर रहा हूँ, दूसरे का सवाल आपसे नहीं कर रहा हूँ मैं।
तो बहुत सारी चीजें गलत होती है।
आप प्रोस्टिट्यूशन को सही समझती है या गलत समझती है?
अगर आइडियली देखो, मैं बहुत गलत समझती हूँ कि ये सारी चीजें होनी नहीं चाहिए, बट ह्यूमन जो नेचर है, ह्यूमन जो उसको भी, हाँ मैं वही बोल रही हूँ कि अगर आइडियल वर्ल्ड में हम रहते तो मैं उसे भी गलत समझती।
गलत समझती है। तो सेक्स स्लेवरी को क्यों नहीं गलत समझती है फिर आप?
अगर आइडियल वर्ल्ड में रहते तो मैं किसी कंट्री के ऊपर अटैक करने को भी गलत समझती, किसी कंट-, किसी सोल्जर की लाइफ को भी गलत समझती कि होनी ही नहीं चाहिए, किसी को झगड़े करने ही नहीं चाहिए किसी कंट्री के साथ।
तो आपके रसूलुल्लाह और सहाबा ने गलत काम किया ना? तो आपके एनएसजी एनएस एनएसजी एनएसजी फटना नहीं है, फटना नहीं है। अभी आपके अंदर की इंसानियत जाग रही है। Thank you. तो अगर आप प्रोस्टिट्यूशन को भी गलत मान रही है, सेक्स स्लेवरी को भी गलत मान रही है, तो जो जो इसमें इन्वॉल्व था उसको आप गलत क्यों नहीं मान रही है?
क्योंकि वो आइडियल वर्ल्ड नहीं है, क्योंकि आइडियली अगर हम देखें तो हम, हम जो, जो हर चीज होती है ना,
कानून तो आइडियल होना चाहिए ना। का एक मिनट, एक मिनट। क्या आप अपने रसूलुल्लाह को बेस्ट आइडियल मानती है?
मैं उनको एक उस टाइम पे एक बहुत अच्छे लीडर थे जिन्होंने बहुत अ, चीजें सही की है, वो भी ह्यूमन थे, कुछ चीजें उनसे भी गलत हुई है, कुछ चीजें उनसे भी सही हुई है।
Is he a best ideal for everyone? Is he a best ideal for everyone?
Pardon?
Is he a best ideal for everyone?
Might be that time, yes.
हाँ, अच्छा अभी के लिए नहीं है।
अभी के लिए फ्यू चीजें जो है ना वो टाइम के साथ, मैं वही बोलती हूँ कि उस टाइम से इस टाइम तक फ्यू चीजें इम्प्लीमेंट करने से पहले उसको इम्प्रूव होने की जरूरत है।
अभी के लिए है या नहीं है? Is he an ideal personality as of now for everyone?
Few things yes, not all.
Not all. भाई लोग, जितने लोग देख रहे हैं, सुन रहे हैं, रसूलुल्लाह की पूरी जिंदगी मुसलमानों के लिए या किसी के लिए भी आइडियल फ्यू चीज़ों में नहीं है। Thank you so very much NSG. जितने मोमिन हज़रात सुन रहे हैं सब लोग इस चीज़ को जान ले कि रसूलुल्लाह की ज़िंदगी एनएसजी के लिए कुछ चीज़ों में या बहुत सी चीज़ों में या सिलेक्टेड चीज़ों में he is not an idol for everyone. अच्छा मुझे अब बताइए आप, thank you so very much कि कम से कम मैं इतना तो आपसे निकाल पाया। मुझे बताइए कि आपने कहा कि कुछ चीज़ों में वो नहीं है, लेकिन Quran तो कह रहा है लक़द काना लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, रसूलुल्लाह की ज़िंदगी तुम्हारे लिए बेहतरीन नमूना है। Quran कह रहा है कि उनकी ज़िंदगी पूरी बेहतरीन नमूना है और आप कह रहा है कि कुछ में है कुछ में नहीं है, तो आप तो Quran के अगेंस्ट चले गई।
देखो क्या होता है, मैं अगर अगर जैसे बताओ कि मैंने एक हिंदू से शादी की है, तो वो भी according to you, according to Quran, it's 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 like you know I haven't follow, but हम हर चीज फॉलो नहीं करते।
यार Hindu
अगर रूल बुक होती है hundred चीजें, हम hundred चीजें फॉलो नहीं करते हैं।
नहीं, तो you don't agree, मतलब Quran की इस बात को आप नहीं मानती?
मैं ये मानती हूँ कि है ना, Quran की ये चीज थोड़ी सी अ, उस सेंस में है कि लोग अच्छे से फॉलो करें, अच्छे से चीजें करें।
मतलब ये Quran की इस बात को आप नहीं मानती कि रसूलुल्लाह की ज़िंदगी पूरी की पूरी ज़िंदगी जो है वो best, he is a best role model?
But I I I no
No.
no, क्योंकि मैं ये मानती हूँ कि he is a human being, he is a human being और हर ह्यूमन बीइंग में कुछ अच्छी चीजें कुछ बुरी चीजें होती है।
ठीक है, एक मिनट रुक जाओ। एक मिनट, एक मिनट, एक okay, got it, got it, got it, एक मिनट। चलो इतना तो हो गया कि ये islam से बाहर आ चुकी है, दायरे islam से, ठीक है, आप टेंशन ना ले। तो एनएसजी आपकी बात हो गई है और अ, आपने ये कहा कि आप रसूलुल्लाह को परफेक्ट आइडल नहीं मानती है आज की तारीख के लिए, तो वैसे भी आप islam से खारिज हो चुकी है। वेलकम टू ह्यूमैनिटी। जो थोड़ी बहुत चीज़ें आप अभी भी सही मान रही हैं, I am sure कि ये सेक्स स्लेवरी जैसी गंदगी को आप आगे डिफेंड नहीं करेंगी। अ, यही मैं उम्मीद करता हूँ कि जो गलत है उसको गलत बोला जाए। Thank you so very much for joining.
Thank you.